हेलो नमस्कार दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है OBS Studio 27.2.4 कैसे डाउनलोड करते हैं, कैसे इंस्टॉल करते हैं विंडो 11 के अंदर, वो देखेंगे। और प्लीज़ गए यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं। आप अपने लैपटॉप या पीसी के अंदर कोई भी ब्राउजर ओपन कर लीजिएगा। ब्राउजर ओपन करने के बाद आपको गूगल ओपन कर लेना है। गूगल ओपन करने के बाद यहाँ पे आपको टाइप कर देना है OBS और इंटर कर देना है। इंटर करते हैं यहाँ पे आपको फर्स्ट ऑप्शन दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं OBS स्टूडियो का ऑफिशियली वेबसाइट ओपन हो जाएगा, यानी तो आप डायरेक्ट ये यूआरएल यहाँ पे टाइप करके भी ओपन कर सकते हैं। ओपन होने के बाद यहाँ पे होम पेज पे ही आपको दिख जाएगा OBS studio 27.2.4, यही आज के डेट में लेटेस्ट वर्जन है। अब आपको यहाँ पे दिख जाएगा विंडो के लिए यहाँ से डाउनलोड करने के लिए, Mac के लिए यहाँ से डाउनलोड करने के लिए, Linux के लिए यहाँ से डाउनलोड करने के लिए। इस वीडियो में मैं विंडो के बारे में ही बता रहा हूँ, इसलिए आपको विंडो का EXE डाउनलोड करने के लिए या तो आप यहाँ पे क्लिक करके डाउनलोड कर सकते हैं, या नहीं तो आपको क्या करना है, ऊपर सेकंड टैब दिखेगा डाउनलोड का, या तो आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद यह विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ से भी डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से डाउनलोड इंस्टॉलर से 64 बिट का EXE डाउनलोड कर सकते हैं। इसके नीचे आपको 32 बिट का EXE डाउनलोड करने के लिए मिल जाएगा और यहाँ से आप जिप फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, डाउनलोड करने से पहले सबसे पहले चेक कर लेना है आप जिस भी पीसी या लैपटॉप के अंदर आप इसको इंस्टॉल करना चाहते हैं उसके अंदर कितने बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम है। यदि आपको चेक करना नहीं आता तो चलिए मैं सबसे पहले वो बता देता हूँ। इसके लिए आपको क्या करना है, डेस्कटॉप के ऊपर जाना है। यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है, डेस्कटॉप पे दिस पीसी दिख जाएगा, इसके ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे चेक कर लेना है सिस्टम टाइप के आगे क्या लिखा हुआ है। यदि आपके केस में यहाँ पे 32 बिट लिखा होगा तो आपको 32 बिट का EXE डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है। यदि आपके केस में यहाँ पे 64 बिट लिखा होगा तो आपको क्या करना है, 64 बिट का एप्लीकेशन डाउनलोड करके इंस्टॉल करना है। वैसे आप 64 बिट के ऑपरेटिंग सिस्टम में 32 बिट या 64 बिट दोनों में से कोई सा भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा 64 बिट का ऑपरेटिंग सिस्टम में 64 बिट का ही एप्लीकेशन आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल करना चाहिए। मेरे केस में यहाँ पे 64 बिट है, इसलिए मैं आपको 64 बिट का एप्लीकेशन डाउनलोड करके इंस्टॉल करके दिखाऊंगा। सेम तरीके से आप 32 बिट का एप्लीकेशन डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। चलिए अभी हम इस विंडो को यहाँ से क्लोज करते हैं, फिर से वेबसाइट के ऊपर चलते हैं। यदि आपके केस में 32 बिट है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके 32 बिट का EXE डाउनलोड कर लेना है। यदि आपके केस में 64 बिट है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे क्लिक करके 64 बिट का EXE डाउनलोड कर लेना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप जहाँ पे भी सेव करना चाहते हो वो पाथ सेलेक्ट कर लीजिएगा। उसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से EXE डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड कंप्लीट होने के बाद आपको क्या करना है, उस फोल्डर के अंदर जाना है जहां आपने EXE को सेव किया है, वहां पे आपको इस तरह से EXE दिख जाएगा। अब आपको क्या करना है, इस EXE के ऊपर आपको राइट क्लिक करना है। इसके बाद आपको प्रॉपर्टी पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब मान लीजिए यदि आपके केस में भी यहाँ पे अनब्लॉक दिखता है तो आपको क्या करना है, इसको टिक मार्क कर देना है। इसके बाद आपको अप्लाई पे क्लिक कर देना है। यदि आपके केस में यहाँ पे अनब्लॉक नहीं दिखता है तो आपको क्या करना है, ओके करके बाहर आ जाना है। अब हम इसको इंस्टॉल करेंगे। इंस्टॉल करने के लिए आपको क्या करना है, या तो आप इसके ऊपर डबल क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप इसके ऊपर राइट क्लिक करके ओपन करके इंस्टॉल कर सकते हैं, या नहीं तो आप रन एडमिनिस्ट्रेटर के ऊपर आप क्लिक करके इंस्टॉल कर सकते हैं। तीनों चीज में से कोई एक चीज आप कर लीजिएगा।
लेकिन मैं आपको सजेस्ट करूंगा हमेशा कोई भी एप्लीकेशन आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर मोड पे ही क्लिक करके इंस्टॉल करना चाहिए, इसलिए मैं अपने केस में यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यदि आपके केस में भी इस तरह से यूजर कंट्रोलर ओपन होता है तो आपको क्या करना है, यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। यस पे क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। इसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको क्या करना है, इंस्टॉल पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल पे क्लिक करते हैं इस तरह से इंस्टॉल होना शुरू हो जाएगा। इंस्टॉलेशन कंप्लीट होने के बाद इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, फिनिश के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। आप देख रहे हैं विदाउट कोई एरर ये ओपन हो चुका है। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। यहाँ पे आपको कॉन्फ़िगर करने के लिए दिख जाएगा, यानी ऑटो कॉन्फ़िगर करने के लिए दिखेगा। यदि आप रिकॉर्डिंग स्ट्रीमिंग के लिए यूज करना चाहते हैं तो फर्स्ट ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। यदि आप सिर्फ रिकॉर्डिंग रिकॉर्डिंग करने के लिए यूज करना चाहते हैं तो सेकंड ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं, या नहीं तो आप वर्चुअल के लिए यूज करना चाहते हैं तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं, या नहीं तो ये सेटिंग आप बाद में भी कर सकते हैं। अब यदि आप इस ईएक्सी को कहीं और सेव करके रखना चाहते हैं तो आप रख सकते हैं, या नहीं तो आप यहाँ से डिलीट करना चाहते हैं तो इसको आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर सकते हैं। यदि आप इसका वर्जन देखना चाहते हैं तो हेल्प पे क्लिक कीजिएगा। इसके बाद अबाउट पे क्लिक करना है। क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा। अब आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा 27.2.4, यही आज के डेट में लेटेस्ट वर्जन है। अब आप इसको अपने हिसाब से यूज कर लीजिएगा। और प्लीज गाइस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। Thank you.